चलिए आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे अगली खबर की। राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी आने के RLP के नागौर से सांसद Hanuman Beniwal हैं, जिन्होंने NEET को लेकर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर किया है पोस्ट। क्या उन्होंने लिखा है जरा वो आप जानिए। उन्होंने सरकार पर हमला किया है और लिख रहे हैं कि सरकार इस मामले में खुद की नाकामी को लगातार छिपाने की कोशिश कर रही है। ये भी लिख रहे हैं कि यह स्पष्ट है कि बड़े स्तर पर गड़बड़ी हुई है। बेनीवाल ने एक बयान में आरोप लगाया कि ये स्पष्ट है कि इसमें बड़ा घोटाला हुआ है, क्योंकि कई अभ्यर्थियों को मनचाहा परीक्षा केंद्र दिया गया। अखबारों में छपी खबरों का हवाला देते हुए बेनीवाल ने कहा कि केंद्र को खुद आगे बढ़कर पूरे मामले की CBI जांच की सिफारिश करनी चाहिए और परीक्षा को तुरंत रद्द करना चाहिए। खुद भी लोकसभा में इस मुद्दे को गंभीरता से उठाने की उन्होंने बात कही। और ये जो पोस्ट उनकी ओर से किया गया है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर, वो आप देख लीजिए। लिख रहे हैं कि इस मामले में केंद्रीय शिक्षा मंत्री डॉक्टर धर्मेंद्र प्रधान द्वारा पदभार संभालते ही एनटीए एग्जाम को क्लीन चिट देना और 24 घंटे बाद एजेंसी और अधिकारियों की जवाबदेही तय करने से जुड़ी बात कहने से ये साफ हो चुका है कि केंद्र सरकार इस मामले में खुद की नाकामी को लगातार छिपाने का प्रयास कर रही है। लेकिन जिस प्रकार इस परीक्षा से जुड़े पहलू सामने आ रहे हैं, उससे ये स्पष्ट है कि बड़े स्तर पर गड़बड़ी हुई है। कई अभ्यर्थियों को मनचाहा सेंटर दिया गया, पटना में जेल भेजे गए अभ्यर्थियों को उन्हें चार घंटे पहले प्रश्न पत्र और उत्तर मिलना स्वीकार करना और सैकड़ों छात्र जिनका परीक्षा के दौरान समय खराब नहीं हुआ, बावजूद उसके उन्हें ग्रेस अंक देना, ये स्पष्ट है कि पेपर आउट होने से लेकर परीक्षा केंद्रों तक भारी गड़बड़ी हुई है। ऐसे में समाचार पत्रों के अनुसार सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में CBI जांच की मांग को लेकर लगी याचिकाओं पर एनटीए से जवाब भी मांगा है। केंद्र को खुद आगे बढ़कर इस पूरे मामले की जांच CBI से करवाने की सिफारिश करनी चाहिए और अविलंब इस परीक्षा को रद्द करना चाहिए। चूँकि मेडिकल कॉलेजेस में प्रवेश को लेकर देश की सबसे बड़ी परीक्षा है और शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने 24 घंटे में अपने बयान बदल दिए। ऐसे में मेरी मांग ये है कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी को खुद भी इस मामले में वक्तव्य देना चाहिए।